मुझे बहुत गर्व है अपने इस काम पे, जिसमें मैंने बहुत ही शिद्दत मेहनत से सावरकर जी का जो असली व्यक्तित्व था, उनकी जो देश की तरफ त्याग, बलिदान, उनकी क्रांति थी, उसको मैं एक फिल्म में उतारूं। और मैं आपको गारंटी देके बोल सकता हूं कि मुझे ये दो घंटा पचास मिनट में भी मेरे बहुत कम पड़ गए, उनकी जीवनी इतनी बड़ी थी। और इसके अंदर सभी ने, मेरी पूरे क्रू और कास्ट ने जो योगदान दिया है उसका मैं बहुत आभारी हूँ। सावरकर जी का जीवन भी कठिन था। सावरकर जी का आज भी उन पे जो लोग लांछना लगाते हैं, बिना पढ़े, बिना लिखे, बिना जाने, आज भी उनका ये बहुत कठिन समय उनके साथ हमेशा रहता है। मेरी पिक्चर बनाने में भी उसके साथ था, पर इस पिक्चर बनाने के ज़रिए से मैं वो कठिनाई लोगों को दिखा के उनका, उनके ऊपर जो एक प्रोपेगेंडा चलाया जाता है हर जगह पॉलिटिकली, उसको मैं साफ करना चाहता हूँ और लोगों को उनका असली जीवन दिखाना चाहता हूँ, ताकि वो जो प्रेरणा थे, जो मेरे लिए थे, पूरे देश के लिए थे, कैसे उनकी वो प्रेरणा हमसे छुपाई गई, वो मैं आप सबके सामने लेके आना चाहता हूँ। और मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ फडणवीस साहब का कि उन्होंने आके हमारी हौसला अफजाई की। Thank you, thank you very much. और आज मराठी प्रीमियर की स्क्रीनिंग है, तो मैंने भी सोचा था कि मैं मराठी सीखूं और पिक्चर में बोलूं, पर इतने सारे मेरे पास काम थे एज ए डायरेक्टर, राइटर, कि मैं गया मराठी सीखने लगा और उसकी प्रोनाउंसिएशन गलत आई बाकी मराठी एक्टर्स के सामने, तो वो बहुत ही वीक लगेगा, इसीलिए मैंने कोई कोशिश ही नहीं की। और दूसरा, पर जब मैंने पिक्चर मराठी में देखी तो मराठी भाषा में जो इमोशन है, जो भाव है और जो उसके अंदर एक स्ट्रेंथ है, वो मेरे ख्याल से सावरकर जी को ज़्यादा सूट करती है जाना कि हिंदी के अलावा। तो मैं चाहता हूं कि आप सब ये movie एंजॉय करें और मराठी में एंजॉय करें, ताकि गांव खेड़े हर दादा दादी, नाना नानी, माँ बाप, बच्चों सब तक ये पिक्चर मराठी में पहुंचे। Thank you very much.